चंद्रशेखर आजाद ने कहा कि अखिलेश यादव सामाजिक न्याय का मतलब नहीं समझते हैं। अखिलेश ने दलितों का अपमान किया है। उन्होंने कहा कि भाजपा को सत्ता में नहीं आने देंगे। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव से मुलाकात के 24 घंटे में चंद्रशेखर आजाद का मोह भंग हो गया। आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद ने अखिलेश को दलित विरोधी बताया और कहा कि हम समाजवादी के साथ गठबंधन में नहीं जा रहे। आज़ाद समाज पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद ने शनिवार को लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान चंद्रशेखर आज़ाद ने समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव पर जोरदार हमला बोला। चंद्रशेखर आज़ाद ने कहा कि अखिलेश यादव सामाजिक न्याय का मतलब नहीं समझते हैं। अखिलेश यादव ने पलटवार करते हुए कहा कि हमने उन्हें दो सीटें देने का निर्णय लिया। उन्होंने फोन पर किसी से बात की और गठबंधन का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। चंद्रशेखर आज़ाद ने कहा कि मेरी अखिलेश यादव से पिछले छह महीनों में काफ़ी मुलाकातें हुई हैं। इसी बीच सकारात्मक बातें भी हुई, लेकिन अंत समय में मुझे लगा कि अखिलेश यादव को दलितों की जरूरत नहीं है। आज़ाद ने कहा कि आरक्षण समेत सभी मुद्दों पर बात हुई। नौ साल से बहुजन समाज को इकट्ठा कर रहे हैं। मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस रोकने की कोशिश भी की गई। अखिलेश यादव शायद गठबंधन नहीं चाहते हैं। हम जेल गए। मेरी लड़ाई विधायक बनने की नहीं है, मुझे सामाजिक न्याय चाहिए। इससे पहले आज़ाद समाज पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद ने शुक्रवार को सपा दफ्तर में अखिलेश यादव से मुलाकात की थी। चंद्रशेखर ने कहा था कि उनका सपा से गठबंधन लगभग तय है। इसकी आधिकारिक घोषणा भी जल्द की जाएगी। उन्होंने कहा कि भाजपा को हराने के लिए समान विचारधारा वाले सभी दलों का एक होकर चुनाव लड़ना चाहिए। पश्चिमी यूपी में दलित वर्ग पर चंद्रशेखर का अच्छा प्रभाव माना जाता है। इसे देखते हुए सपा आसपा के बीच गठबंधन को लेकर काफी पहले से चर्चा हो रही थी।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि कोई खबर छूट न पाए।